चाइना में इस टाइम कोरोना वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए हर पॉसिबल कोशिश की जा रही है चाइए वो वोहान शहर को कोरिंटाइन में रखने की बात हो दस दिन में दो बड़े हॉस्पिटल बनाना या फिर कोरोना वाइरस से मारे जानवाई लोगों को दफनाने की वजाए जलाने वाली बात हो चाइना इस टाइम कोई भी रिस्क नहीं लेना चाता शायद इसलिए ये खबर सामने आई है कि जिस तरीके से coronavirus से संधे वाले हजारों लाखों लोगों को समाच से अलग थालग यानि की quarantine कर दिया गया है उसी तरीके से अब चाइना की currency notes को भी quarantine किया जा रहा है क्या ऐसा करने से चाइना में भी demonetization जैसी स्तिती हो जाएगी जो इंडिया में हमने 8 नुमंबर 2016 के बाद face की थी तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे coronavirus के latest updates को लेकर क्यों destroy कर रही है चाइना अपने currency notes ये भी बात करेंगी कि चाइना की सरकार कैसे कर रही है notes की सफाई क्या असर पढ़ रहा है coronavirus का चाइना समेथ इंडिया की economy पर कैसे इसका फाइदा भी मिल सकता है भारत को अगर proactively कदम उठाए जाएं तो तो इनी सब topics पर जानकारी के लिए आप सभी बने रहें मेरे साथ इस वीडियो के end तक आपको ऐसा लगे कि आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली है तो आगे के updates के लिए please मेरे चैनल को subscribe जरूर करें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं चाइना के भुहान शहर में फैले coronavirus के updates को लेकर coronavirus जिसका नाम अब हो गया है COVID-19 इस virus को कंट्रोल करने में अभी भी चाइना के लिए मुश्किल हो रहा है ये इतनी तीजी से फैल रहा है कि हर संभव एतिहाद बरतने के बाद भी day by day इसके संभावित होने वाले logo account बढ़ता जा रहा है इस वक्त coronavirus से जान गवा चुके लोगों का आंकड़ा 2000 को पार कर चुका है और इससे infected लोगों का count 75,000 को पार कर चुका है जिन में से 12,000 लोगों की situation critical है वो इस टाइम stage 4 या stage 5 में है और Diamond Princess cruise ship जिसमें लगबग 3700 यात्री सवार कर रहे थे जो जिपान की Yokohoma port पे खड़ी थी बाद इस ship को 19 फरवरी तक quarantine में रखने का आदेश था इस ship में भी इस टाइम coronavirus से संक्रमित लोगों का आंकड़ा 621 पहुंच गया है एक और भारतिय का test coronavirus से positive आया है जिससे कि ship पर coronavirus से संक्रमित होने वाले भारतियों अकाउंट साथ हो गया है अब बात करते हैं कि क्यों destroy कर रही है चाइना अपने currency notes चाइना का कहना है कि अब इस virus की चपेट में इसकी currency भी आ चुकी है कागज के दूटों से infected होने का खत्रा बढ़ता जा रहा है ऐसा मानना है कि hospitals, airports और बाकी public places पर इस्तमाल होने वाले कागजी नोट कोरोना वाइरस की चपेट में आ गए हैं और ये currency notes इंसानों में वाइरस को फेलाने का जरिया भी बन सकते हैं क्योंकि currency notes आपकी जेब में एक ऐसी चीज हैं तो हजारों लोगों के हातों से गुजर कर आप तक पहुंचता है तो साथ में कई प्रकार के bacteria, viruses भी साथ लेके आता है तो आम तोर पर हमें भी इतिहाद बरतने को बोला जाता है कि note का लेंदेन करने के बाग अपने हाथ बिना धोए, मूँ को ना चुए, ना ही कुछ खाए इसलिए चाइना के government संक्रमित लोगों के हातों से फैले note को ठीक करने में जुट गई है अब बात करते हैं कि चाइना की सरकार कैसे कर रही है इन note की सफाई ये note चीनी yuan हो, American dollar हो, British pound हो या फिर euro ही क्यों ना हो घबराई हुई People's Bank of China, PBOC सभी note की सफाई करने जा रही है इसका मतलब ये हुआ कि बड़े पैमाने पर लोगों से note वापिस मंगवाए जाएंगे और उनके बदले में दूसरे नए note दिये जाएंगे या फिर ऐसा भी हो सकता है कि लोगों के पास जाकर ही उनके note की सफाई की जाएगी Central Bank का कहना है कि note की सफाई के लिए Hot Temperatures of UV Lights यानी की बहुत गरम तापमान पे UV रोशनी का इस्तमाल किया जाएगा और उसके बाद उन currency notes को वापिस market में circulate करने से पहले दो हफते के लिए store करके या कहे लीजे quarantine में रखा जाएगा ये घटना करम यही साबित कर रहा है कि इस टाइम चाइना में हालत काफी नाजुक है जिसकी वज़े से सरकार इतना extreme कदम उठाने पे मचबूर हुई है हाला कि अभी तक इस बारे में कुछ विश्वस्निय पुष्टी नहीं हुई है कि coronavirus किसी चीज के भीतर कितने time तक जिन्दा रह सकता है लेकिन ये बात सच है कि currency notes इतने जादा लोगों के हातों से गुजरते हैं कि virus के travel करने के chances काफी high है अब देखते हैं कि चाइना के इस कदम के चलते कितनी डगमगाएगी चाइना की economy आम तोर पर हर देश की सरकार हर साल अपने कुछ फीस्दी नोटों को बदलती है लेकिन coronavirus के मध्य नजर जितने बड़े पैमाने पर चाइना सरकार को इस time एक्सरसाइज करनी होगी उसमें इस रकम की तुलना में सैकडों गुना जादा रकम की सफाई करने और बदलनी की जुरुत पड़ सकती है इससे कुछ negative economic results भी हो सकते हैं चाइना government ने अभी कुछ दिन पहले ही हुबई प्रांत में बहुत बड़ी संख्या में नए नोटों की सप्लाए की थी कोरोनो वाइरस का सबसे बड़ा संक्रमन वुहान शेहर में हुआ है जो इसी प्रांत में आता है वुहान में कुछ दिन पहले 4 अरब यानि की 4 बिलियन युआन की नए नोटों की सप्लाए हुई थी पिछले बही ने जैन्वरी में चाइना का केंद्रिय बैंक पूरे चाइना में 600 अरब युआन की नए नोट जारी कर चुका है इस टाइम 6,000 से जादा ट्रांसेक्शन से 800 मिलियन युआन सप्लाई हो चुके है इतने बड़े स्केल पे एकॉनमिय बर्डन आने से आर्थिक विवस्ता का डगमगाना लाजमी है दोस्तों अब ये सवाल भी उठता है कि जो करंसी चाइना से दूसरे देशों में जा चुकी है उसका क्या होगा आपका इस पे कुछ कहना है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं अब इन सब चीजों के चलते क्या असर पढ़ रहा है इंडिया की अर्थ विवस्ता पर भारत की बात करे तो भारत अपने इलेक्टरिकल इंजिनिरिंग प्रोडक्ट्स के साथ साथ केमिकल आधी भी चाइना से ही इंपोर्ट करता रहा है लेकिन चाइना में चलती स्तिती से इनके दाम बढ़ जाने की उमीद की जा रही है जिससे पहले ही दिकतों में चल रही ओटो मुबील सेक्टर पर और गहरा असर पढ़ने की उमीद है भारत के टूरिजम पर भी इसका काफी असर देखने को मिल सकता है क्योंकि साल 2019 में भारत में आने वाले टूरिस्स में से लगभग 3% टूरिस्स चाइना से ही थे चाइना भारत का एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर भी है साल 2019 में भारत के कुल इंपोर्ट्स में से 14% इंपोर्ट्स चाइना से ही किया गया था वहीं कुल एक्सपोर्ट से 5% एक्सपोर्ट सी चाइना को किया गया था कुरणा वायरस से पैदा हुई स्थिती के चलते इंपॉर्ट एक्सपोर्ट की फिगर्स में भी कमी आने की आशंका है यही नहीं भारत की डायमंड इंडस्ट्री को भी इसे काफी नुकसान हो रहा है पेरसिटोमोल जैसी आम दवाई में यूज होने वाले ड्रग्स जो चाइना से इंपोर्ट की जाती है उसका दाम भी पिछले 10 दिनों में दुगना हो गया है बाकी रह गई बाद चाइना से आने वाले मोबाईल से टेकनोलीजी की इनकी शॉर्टेज भी हो सकती है जिससे इनके दाम भी बढ़ सकते है ये हो गई परिशान करने वाली बाते अब देखते हैं कि कैसे हो सकता है भारत को फायदा भारत के लिए जहां कुछ नुकसान है वही इस्तीती का भारत को कुछ फायदे भी मिल सकते हैं जैसे कि जो भी ग्लोबल बायर्स हैं जो सेरमिक प्रोडक्ट्स, होम वेर, फैशन आइटम्स या फिर लाइस्टाइल प्रोडक्ट्स के लिए चाइना पर डिपेंडेंट थे वो अब उसी जगा इंडिया की और अपना रुख कर सकते हैं और वहीं चाइना की लोकल प्रोडक्शन प्रभावित होने के कारण भारत कैमिकल, पेट्रोलियम, एगरिकल्चरल इंजिनिरिंग गुड्स और प्लास्टिक जैसी चीजें चाइना को एक्सपोर्ट भी कर सकता है यही नहीं चाइना में चल रही स्तीति के चलते कच्चे तेल के रेट में भी कमी आ रही है, जिसका फाइदा भारतिय बजार को मिल सकता है तो दोस्तो आपको क्या लगता है? चाइना का ये डिसीजन कोरणा वारस को काबू करने में काम आएगा? कहीं ये फैसला चाइना की एकॉनमी को तो नहीं ले डूबेगा क्यूंकि नोट बदलने का एक एतिहासिक फैसला नमंबर 8, 2016 को रात 8 बजे मोदी जी की सरकार ने भी लिया था Demonetization क्या लगता है भारत को इससे कुछ फायदा हुआ? कमेंट करके जरूर बताएं चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में Until then अपना और अपनों का ख्याल रखें उन्हें धेर सारा प्यार करें